नमस्कार साथियों, मैं राहुल शर्मा आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Rojgar with Ankit पर। दोस्तों सभी को नमस्कार है, गुड आफ्टरनून, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बेटा आ जाइए, सभी लोग क्लास में आ जाइए, सभी लोग क्लास में आ जाइए। non verbal reasoning आपकी समाप्त हो चुकी है, है ना। तो non verbal reasoning में जो जो एसएससी पूछती है और उससे बाहर के क्वेश्चन भी मैंने आपको सभी करा दिए हैं, सभी टाइप के। तो आज जो आपका चैप्टर है वो है वर्बल रीजनिंग से, और चैप्टर होने वाला है बेटा Ranking Test. चैप्टर कौन सा है बेटा? Ranking Test, क्रम व्यवस्था, kram parikshan, है ना। तो ये चैप्टर भी बेटा अपने आप में इंपॉर्टेंट है। ये दो तीन चैप्टर लगातार जो आएंगे आपके लिए वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं एसएससी को ध्यान में रखते हुए। Ranking Test हो गया बेटा, दूसरा इसके बाद आएगा ऑर्डर सीक्वेंस, और तीसरा होगा सीटिंग अरेंजमेंट। ये वॉइस मिसमैच कुछ ऐसा है क्या बेटा? वॉइस वगैरह सब कुछ ठीक है? जल्दी से बताएंगे सभी लोग, वॉइस ठीक है ना? वॉइस मिसमैच के मैसेज आ रहे हैं भाई। हेलो, चलो दोस्तों बताओ क्या वॉइस वगैरह सब कुछ ठीक है? ठीक है तो चलो, Ranking Test है बेटा, Ranking Test, kram parikshan, क्रम व्यवस्था आपके सामने चैप्टर है। मैंने बताया था, मंदी कर लो उसको यार। चलो दोस्तों बताना आप ठीक है सब कुछ? हाँ अब ठीक होगा। नेक्स्ट चैप्टर जो रहेगा वो आपका रहेगा ऑर्डर सीक्वेंस, उसके बाद रहेगा सीटिंग अरेंजमेंट। तो जल्दी से सभी लोग क्लास को शेयर कर दीजिए। Ranking Test बिल्कुल आपके सामने रेडी है, तैयार है। कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट है इसका जो मैं आपको सिखाना चाह रहा हूं, तो एक बार ध्यानपूर्वक देखेंगे सभी लोग कि आपको क्वेश्चन में क्या-क्या चीजें मिलने वाली हैं। क्वेश्चन में क्या-क्या चीजें मिलेंगी बेटा। यहाँ आपको किसी की, आ, रैंक निकालनी है तो रैंक के लिए क्वेश्चन में सारी चीजें आपको दी जाएंगी। किसी रैंक, आ, किसी भी पंक्ति में, किसी भी रो में आपको दिया जाएगा कि कोई व्यक्ति लेफ्ट साइड से, बेटा लेफ्ट साइड से दिया जाएगा और राइट साइड से दिया जाएगा। पूछा जाएगा आपसे कि उसमें टोटल स्टूडेंट कितने हैं, या टोटल नंबर देकर, क्योंकि को-, आ, कंडीशन बहुत सारी हो सकती हैं, टोटल नंबर आपको दे दिए जाएंगे और कोई सी भी एक पोजीशन देकर आपसे दूसरी पोजीशन के बारे में पूछेगा। तो टाइप ऑफ क्वेश्चन मैं आपको आगे बताऊंगा। फिलहाल में ये जो बेसिक कॉन्सेप्ट है ये क्या कहता है, अगर आपको लेफ्ट साइड दिया है तो बेटा लेफ्ट के साथ में जो पेयर मिल-, मिलेगा वो आपको मिलेगा राइट का। तो लेफ्ट और राइट का पेयर एक साथ मिलेगा। पंक्ति में लेफ्ट साइड से कौन कितने पर है, राइट साइड में कौन कितने नंबर की पोजीशन पर है।
और अगर बात आती है बेटा क्लास में रैंक को देखा जाए कि क्लास में किसी बंदे की या किसी व्यक्ति की या किसी विद्यार्थी की जो रैंक है वो टॉप नंबर से इतनी है और बॉटम से इतनी है, तो नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट्स आपसे पूछे जाएंगे, है ना। तो लेफ्ट के साथ जो जोड़ा मिलेगा बेटा वो राइट, लेफ्ट और राइट का जोड़ा मिलेगा, टॉप और बॉटम का जोड़ा आपको देखने को मिलेगा। प्रारंभ से, प्रारंभ यानी कि शुरुआत से, शुरुआत से और लास्ट से, अंतिम से, स्टार्ट और एंड यानी कि लास्ट से आपसे पूछा जाएगा कि लास्ट से इतना दिया है, प्रारंभ से इतना दिया गया है कोई व्यक्ति, तो नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट। पहले बिफोर, बिफोर शब्द आपको देखने को मिलेगा और आफ्टर शब्द आपको देखने को मिलेगा। कि क्वेश्चन किस तरीके से हो सकता है कि किसी व्यक्ति, आ, कोई व्यक्ति किसी पंक्ति में बैठा हुआ है और उसके पहले इतने लोग बैठे हुए हैं, उसके बाद इतने लोग बैठे हुए हैं। तो मान लिया जाए अगर मैं कहूं इसी पर एक क्वेश्चन अगर आपके सामने बोल दूं कि ये व्यक्ति, ये व्यक्ति राम है और आपसे बोलने लगे क्वेश्चन में कि राम से पहले दस व्यक्ति बैठे हुए हैं, राम के बाद बारह व्यक्ति बैठे हैं, तो नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट कितने हैं भाई? राम से पहले दस बैठे हुए हैं, राम के बाद बारह बैठे हुए हैं, तो नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट कितने होने वाले हैं? चलो तो बेटा दस आप इनको ऐड करोगे, बारह इनको ऐड करोगे, क्योंकि इसके पहले कितने बैठे हैं? दस बैठे हैं, इसके पहले, इसके पहले दस बैठे हुए हैं और इसके बाद बैठे हुए हैं बारह। तो अगर आप देखोगे बेटा दस यहां बैठे हैं, बारह यहां बैठे हैं, दस सीट इधर थी, बारह सीट इधर थी, तो बाईस तो यही हो गए, दस और बारह बाईस, और एक ये खुद हो जाएगा, एक ये स्वयं हो जाएगा, तो नंबर कितने होने वाले हैं टोटल? तेईस स्टूडेंट, है ना। यहाँ कुछ लोग जो है पता है क्या लगा रहे हैं, यहाँ कुछ लोग लगा रहे हैं लेफ्ट प्लस राइट माइनस का वन है क्या जी, दस प्लस बारह बाईस, बाईस में से एक घटाया तो इक्कीस। अरे मैं कुछ और बोल रहा हूं, आप कुछ और समझने का प्रयास कर रहे हो, उसको ढंग से देखो क्वेश्चन को। वो बोल रहा है एक बंदा किसी पंक्ति में यहां बैठा हुआ है और उसके पहले दस बंदे बैठे हुए हैं, उसके बाद बारह बंदे बैठे हुए हैं, यानी कि दस छात्र तो उससे पहले बैठे हुए हैं और बारह छात्र उसके बाद बैठे हैं। इसकी पोजीशन नहीं बताई जा रही, राम की पोजीशन नहीं बताई जा रही, पोजीशन तो दस बंदों की बताई गई कि दस तो इधर बैठे हैं, बारह इधर बैठे हैं, तो दस और बारह बाईस तो ये स्वयं ही हो गए, और राम भी तो बैठा है बीच में, तो नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट तेईस हो जाएगा। ये कब लगाना है वो सारी चीजें बताऊंगा जब टाइप बाय टाइप सारे क्वेश्चनों को आपको कराऊंगा। उसके बाद आगे पंक्ति में आगे से कोई व्यक्ति इतने नंबर की पोजीशन पर है और पीछे से इतने नंबर की पोजीशन पर है।
पंक्ति में कोई व्यक्ति आगे से आगे से यानी कि इस वाली इस, इस वाली रैंक की बात करेगा और पीछे से यानी कि इस वाली रैंक की बात करेगा। पंक्ति में आगे से कोई व्यक्ति इतने नंबर की पोजीशन पर है और पीछे से इतने नंबर की पोजीशन पर है, तो नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट। अभी फिलहाल में मैं आपको ये जो वर्ड आते हैं, जो शब्दों का प्रयोग किया जाता है आपके क्वेश्चनों में, वो आपको बता रहा हूं कि ये सारी चीजें आपको मिलेंगी। बायां लेफ्ट से, दायां राइट से, बायां दायां, ऊपर नीचे, प्रारंभ अंतिम, पहले बाद में, आगे और पीछे, ये सारे के सारे शब्द आपको देखने को मिलेंगे बेटा क्वेश्चनों में। क्वेश्चनों में मिलेंगी ये सारी चीजें। अब टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस क्या कहते हैं कि क्वेश्चंस में टाइप कितने प्रकार की आती हैं, क्वेश्चन की जो टाइप होती है एग्जाम में कितने तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है, उस पर एग्जाम्पल के द्वारा मैं आपको सारी चीजें बताता हुआ चलूंगा और उसके बाद फिर क्वेश्चन आपको दिखाऊंगा इन्हीं टाइप्स पर आए हुए क्वेश्चंस किस तरीके से एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलो, तो सबसे पहली बात है, सबसे पहली बात है टाइप ऑफ क्वेश्चंस, यानी कि कुछ प्रश्नों के प्रकार। बात की जाए नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट, छात्रों की कुल संख्या, नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट, छात्रों की कुल संख्या, छात्रों की कुल संख्या आपसे पूछी जा सकती है, छात्रों की कुल संख्या आपसे बेटा पूछी जा सकती है एग्जाम में। तो अब इस पर टाइप कैसे कैसे बनती हैं, तो सबसे पहली टाइप है बेटा, सबसे पहली टाइप, सबसे इंपॉर्टेंट टाइप। आपसे क्वेश्चन किस तरीके से करेगा एग्जामिनर, बोलेगा आपसे किसी पंक्ति में कोई भी छात्र, कोई भी छात्र, मान लो कोई स्टूडेंट यहां बैठा हुआ है और आपसे बोलेगा कि इस पंक्ति में ये छात्र जो है लेफ्ट साइड से पंद्रह नंबर की पोजीशन पर है और यही छात्र जो है राइट साइड से बेटा तेईस नंबर की पोजीशन पर है, तो आपसे पूछ लिया जाएगा number of total student. Question समझ में आएगा? क्वेश्चन में बोलेगा किसी पंक्ति में राम बाएं छोर से पंद्रहवें नंबर की पोजीशन पर है तथा दाएं से यानी कि राइट साइड से वो तेईस नंबर की पोजीशन पर है, तो number of total student, number of total student क्या होने वाला है, नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट क्या होने वाला है वो आपको बताना होगा, वो आपको बताना होगा। फटाफट से देखो सभी लोग, फटाफट से देखो सभी लोग, क्या इसका आंसर आने वाला है, क्या इसका आंसर हो सकता है, क्या इसका आंसर हो सकता है। तो उसके लिए होता है बेटा एक फॉर्मूला है, बेसिक कॉन्सेप्ट है। नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट कभी भी पूछे जाएं तो आपके पास होता है left plus right minus one, ये हो गया फॉर्मूला। अब माइनस वन के लिए बहुत से बच्चे जो हैं वो चिंतित रहते हैं, अजी माइनस वन क्यों किया, माइनस वन क्यों किया, लेफ्ट और राइट को ही जोड़ लो।
देखो अगर मैं आपसे कहूं ये एक सिंगल बंदा है, ये एक सिंगल पर्सन है, सिंगल व्यक्ति है, यहां बोला गया है कि ये लेफ्ट साइड से पंद्रह है और राइट साइड से ये तेईस है, तो इसको आप दोनों तरफ से काउंट कर रहे हो ना, इधर से भी आपने इसको काउंट कर लिया, इधर से भी आपने काउंट कर लिया। व्यक्ति तो एक था, ये व्यक्ति तो सिंगल था ना, तो जब व्यक्ति सिंगल था आप इसको दोनों तरफ से काउंट कर रहे हो तो एक तरफ का तो माइनस करना पड़ता है। एक तो तरीका ये होता है, दूसरा तरीका क्या होता है इसको सॉल्व करने का, भाई ये जब आप देखोगे ये पंद्रह नंबर की सीट पर है तो इससे पहले कितने बंदे बैठे होंगे, चौदह, तभी तो ये पंद्रह नंबर की सीट पर पहुंचा। आप देख पा रहे हो कि इसकी सीट पंद्रह नंबर की थी तो इससे पहले कितने व्यक्ति हैं, चौदह होंगे। इधर से आप इसको काउंट करोगे, इधर से ये बंदा तेईस नंबर की सीट पर है तो इधर कितने छात्र बैठे होंगे, बाईस बैठे होंगे। अभी बताया था चौदह प्लस बाईस, चौदह प्लस बाईस आप करोगे चौदह तो ये हो गए जी इधर साइड में, बाईस उधर साइड में हो गए, एक राम खुद हो जाएगा, चार दो छह और एक सात, दो और एक तीन, आप कहोगे नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट तो थर्टी सेवन होने वाले हैं, थर्टी सेवन। यहां फॉर्मूला लगाना चाहो लगा लीजिए। लेफ्ट से बंदा कितने नंबर की पोजीशन पर था, पंद्रह, और राइट से कितने नंबर की पोजीशन पर था वो ट्वेंटी थ्री नंबर की पोजीशन पर। दोनों तरफ से गिना गया है तो एक बार का माइनस करना पड़ेगा क्योंकि इसको आपने दोनों तरफ से काउंट कर लिया। जब दोनों तरफ से काउंट किया है तो एक बार का माइनस करना पड़ेगा। पंद्रह और तेईस को जोड़ो बेटा, पंद्रह और तेईस हो जाएगा टोटल थर्टी एट, अड़तीस, और अड़तीस में से एक घटाओगे तो आपका आंसर थर्टी सेवन, थर्टी सेवन आने वाला है। बताओ किसी को थोड़ी सी भी परेशानी हो तो, चलो कोई दिक्कत परेशानी किसी को हो तो बेटा बताओ फटाफट से। किसी को कोई परेशानी या कोई दिक्कत लग रही हो क्वेश्चन में? क्लियर है? क्लियर है सभी का? बहुत शानदार, बहुत शानदार। इसी पर दूसरा, दूसरी तरीके से एग्जामिनर कैसे पूछ सकता है आपसे, अब की बार टॉप और बॉटम की बात कर सकता है एग्जामिनर। टॉप और बॉटम की बात कैसे करेगा? कोई बंदा क्लास में उसकी रैंक जो है, है ना, क्लास में उसकी रैंक जो है वो सड़सठवीं है, टॉप से, टॉप से सड़सठवें नंबर की पोजीशन पर है सिक्सटी सेवन, और बॉटम से वो एक सौ तिहत्तर नंबर की पोजीशन पर है one thirty, one seventy three, one seventy three. तो नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट उस क्लास में कुल कितने विद्यार्थी हैं, उस क्लास में कुल कितने विद्यार्थी हैं, ऐसा भी पूछा जा सकता है। ये बंदा कौन था, आप इसको लिख सकते हो यहाँ पर राम है, ठीक है, राम, श्याम, मोहन, है ना, सुमित, अमित, कुछ भी बोला जा सकता है, वो तो नाम होगा बस केवल। तो ये व्यक्ति जो है वो टॉप से, टॉप से जो है वो 67 नंबर की पोजीशन पर है और बॉटम से कितने नंबर की पोजीशन पर है, एक सौ तो आपको करना वही है बेटा, left plus right minus one, दोनों साइड की पोजीशन को जोड़ो और एक माइनस कर दो। दोनों साइड की पोजीशन को जोड़ो क्योंकि फॉर्मूला आपके पास है, टोटल बराबर होता है बेटा left plus right minus one, या इस फॉर्मूले को ऐसे लिख सकते हो टॉप प्लस बॉटम माइनस का वन, है ना। बात तो वही रही। अब यहाँ टॉप और बॉटम की बात की जा रही है तो टॉप से कितना था 67 नंबर की पोजीशन पर, बॉटम से कितना था 173, 173 नंबर की पोजीशन पर। आप एक माइनस कर दोगे, जोड़ो जरा फटाफट से, टोटल कितना हो गया सात तीन दस और सात छह तेरह और एक चौदह, दो सौ चालीस। और 240 में से बेटा कितना घटाओगे, 240 में से आप एक घटा दोगे, आपका आंसर आने वाला है बिल्कुल शानदार तरीके से। एक सौ उनतालीस कौन दे रहा है भाई, ये दिखाना भाई जरा एक सेकंड, ऊपर जोड़ने घटाने में भी गलती कर रहे हो। अतुल सागर, अतुल सागर बेटा एक सौ उनतालीस, अगर ऐसे करोगे तो फिर कैसे काम चलेगा बताओ। एक सौ तिहत्तर और सड़सठ को जोड़ना था बेटा, एक सौ तिहत्तर है ये सड़सठ है, एक सौ चालीस कैसे आ रहा होगा आपका, एक सौ तिहत्तर तो ये स्वयं ही है भाई, देखा करो थोड़ा सा, या टाइपिंग मिस्टेक करी आपने लिखती बार, बार में। दो सौ चालीस में से एक घटाया तो दो सौ उनतालीस, दो सौ उनतालीस क्या होने वाला है यहाँ टोटल स्टूडेंट, वरना दूसरा लॉजिक लगाओगे सड़सठवें नंबर की सीट है तो छियासठ स्टूडेंट यहाँ बैठे होंगे, ये एक सौ तिहत्तर है तो एक सौ बहत्तर नीचे बैठे होंगे, नीचे इस बंदे से, इस बंदे से ऊपर छियासठ लोग थे, इस बंदे के नीचे एक सौ बहत्तर लोग थे और एक ये स्वयं था राम, राम। ऐसा भी किया जा सकता है। छः दो आठ और एक नौ है ना, छः और सात तेरह, हासिल गया एक, एक और एक दो, दो सौ उनतालीस। मर्जी आपकी है, जो आपको अच्छे से समझ में आ जाए आप उससे कर सकते हो। हाँ, ये कौन है, are to trick. बेटा अगर आपको कोई समस्या आ रही है ना तो आप हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर लीजिए, वो टेक्निकल इशू है जिसके बारे में आप कुछ बोल रहे हो, बता रहे हो, तो वो आप हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर लीजिए। हो सकता है कि एक बार में दो बार में कॉल ना लगे, हो सकता है कि बिजी जा रहा हो नंबर, लेकिन ट्राई करोगे दो तीन बार में आपका कॉल जो है वो लग जाएगा। ठीक है, चलो बढ़ते हैं बेटा दूसरी टाइप। पहली टाइप में अगर किसी को कोई भी परेशानी हो तो बताओ, मैं चलता हूं फिर दूसरी टाइप की तरफ की नंबर ऑफ टाइप चल रही है, नंबर ऑफ टाइप्स। तो बेटा आप फटाफट से देखो आपकी अगली टाइप कौन सी होने वाली है। दूसरे नंबर की टाइप होगी पोजीशन ऑफ ए पर्सन, किसी एक, किसी एक व्यक्ति की स्थिति को ज्ञात करना, किसी एक सिंगल पर्सन की स्थिति को ज्ञात करना, व्यक्ति की स्थिति को ज्ञात करना, व्यक्ति की स्थिति को ज्ञात करना, व्यक्ति की स्थिति। अब कैसे क्वेश्चन आएगा एग्जाम में? अब की बार जो है, अब की बार आपको नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट दिए जाएंगे। मैं कहूं किसी क्लास में, मैं आपसे कहूं किसी क्लास में भाई टोटल 143 स्टूडेंट हैं। ध्यान से देखना जरा, किसी क्लास में, किसी क्लास में टोटल 143 स्टूडेंट्स हैं और आपसे बोला जाए कि कोई बंदा उस क्लास में भैया 45 नंबर की पोजीशन पर है, टॉप से, तो बेटा बॉटम से उसकी रैंक क्या होने वाली है, बॉटम से उसकी रैंक क्या होने वाली है। अगर वो टॉप से, टॉप से 45 नंबर की पोजीशन पर दिया है ऊपर से, तो बॉटम से यानी कि नीचे से उसकी पोजीशन क्या होगी। नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट आपको मालूम है, नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट आपको मालूम है, तो दो सेकंड में, दो सेकंड में कैसे निकालोगे, दो सेकंड में कैसे निकालोगे इस क्वेश्चन का आंसर। आपने अभी पढ़ा था बेटा, फॉर्मूला क्या कहता है? फॉर्मूला कहता है टोटल बराबर होता है टॉप प्लस का बॉटम और माइनस का वन। अगर मैं इस माइनस के वन को इधर लेकर आ जाऊं तो यहां क्या हो जाएगा, टोटल प्लस का वन, टोटल प्लस का वन तो इधर हो गया, ठीक है, बराबर हो जाएगा टॉप प्लस का बॉटम। ये टॉप लिख लेना, T O P top, top, top plus का बॉटम, है ना, इतना बचेगा, इतना बचेगा। तो अब करना क्या रह गया, एक साइड से तो रैंक दे रखी है, दूसरी साइड से निकालनी होगी। तो उसके लिए आपके पास एक बिल्कुल बेहद ही आसान सा तरीका होने वाला है। जब आपने देखा ये माइनस वन उधर जाकर क्या हो गया बेटा, प्लस हो गया, टॉप से पोजीशन आपको मालूम थी तो ये बॉटम इधर जाकर क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो आप यहां देख पा रहे हो टोटल प्लस वन और माइनस का बॉटम, तब जाकर या आपको बॉटम की निकालनी है, जो भी निकालनी है वो आपको टॉप दे रखी है तो आपसे बॉटम पूछा गया है, तो ये टॉप इधर आकर माइनस हो जाएगा। तो यहां से कंक्लूजन क्या निकल कर आया, यहां से कंक्लूजन निकल कर आया टोटल दिए हैं और किसी व्यक्ति की एक साइड से रैंक दी है, तो आप क्या करोगे, टोटल में ही एक प्लस करके, टोटल में एक प्लस करके दूसरी पोजीशन को बेटा माइनस कर दो, आंसर रेडी है तुरंत। दो सेकंड में तो ऐसे आ जाएगा, दो सेकंड में आंसर ऐसे आ जाएगा। टोटल में एक प्लस करो 144 और इसमें से आप बेटा दी गई पोजीशन को माइनस कर दो, 99 क्या होने वाला है, आंसर होने वाला है 99। क्लियर हुआ? 98 नहीं होगा बेटा, 98 कौन है, मनीष, मनीष है, 98 दे रहे हो, गलत जवाब। 87 कौन दे रहा है? 187। ओ भाई, ओहो, ये कौन बंदा था, इसने क्या किया, इसको और इसको जोड़ दिया और फिर एक घटा दिया। बेटा ये टो, टोटल दिए गए हैं, total number of total student. अब की बार क्वेश्चन में थोड़ी सी चेंजिंग की गई है, दोनों तरफ से रैंक थोड़ी ना दी है, एक तरफ से दे रखी है, दूसरी तरफ से पूछी है। अच्छा चलो दूसरा तरीका क्या होगा करने का, दूसरा तरीका होगा ये बंदा ऊपर से 45वें नंबर की सीट पर है तो यहां कितने बच्चे बैठे होंगे, 44 बैठे होंगे, 44। तो बस आपके पास तो 143 थे ना टोटल, 143 में से इन 44 को घटा दो। अरे तरीके तो बहुत सारे हैं, आंसर नहीं चेंज होगा, आंसर चेंज नहीं होगा। इससे ऊपर, इससे ऊपर कितने बंदे बैठे हैं, 44 बैठे हैं। 143 में से इस 44 को माइनस कर दो, नीचे वाले नीचे से रैंक मालूम पड़ जाएगी इसकी नीचे से रैंक कितनी है, नीचे से रैंक कितनी है। ये कौन है, रोकना भाई, सचिन सिंह राजपूत पर रोको, नीचे ये सचिन सिंह राजपूत सर माइनस का 98 होगा। बे भैया मूर्ख, कभी सुना है कि माइनस में बंदे होते हैं? अजी क्लास में माइनस के दो बच्चे बैठे हैं, ये कहां सुना भाई बेटा आपने? ये कहीं सुना है कि क्लास में माइनस में बच्चे बैठे हैं, माइनस के 10 स्टूडेंट बैठे हैं क्लास में, माइनस 10 स्टूडेंट? वह ऐसा सुना है कहीं? क्या बच्चे भी, क्या व्यक्तियों की संख्या भी माइनस में होती है कभी? है? मैं आपसे कहने लगूं, डेढ़ बच्चा सुना है कहीं? डेढ़ बच्चा या माइनस में, माइनस में दो बच्चे या माइनस के 15 स्टूडेंट, हद होती है यार। ये कह रहा माइनस का 98 आएगा जी, और कौन से हिसाब से निकाल दिया पता नहीं, माइनस का 98। हद करते हो यार, हद करते हो। क्वेश्चन आया समझ में? सबसे पहले देखो कुछ नहीं है, एक आसान सा अपने माइंड में लॉजिक फंसा लो। जब, जब एक व्यक्ति की पोजीशन एक साइड से दे रखी हो और नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट दिए हो बेटा, एक साइड से पोजीशन दे रखी हो, नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट दिए हो, तो नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट में एक प्लस करो और घटा दो। दो सेकंड का काम है बस, दो सेकंड का काम। इसी पर दूसरा क्वेश्चन आपके लिए, इसी पर दूसरा क्वेश्चन आपके लिए। कोई व्यक्ति, कोई व्यक्ति लेफ्ट साइड से बेटा, लेफ्ट साइड से बेटा 37 नंबर की पोजीशन पर है और आपसे राइट वाला पूछ लिया गया है। अगर मैं आपसे कहूं यहां टोटल स्टूडेंट, टोटल स्टूडेंट आपके दिए हैं बेटा 73, 73 और लेफ्ट साइड से दिया है, राइट साइड से पूछा गया है, तो बताओ जरा दो सेकंड में कैसे आंसर निकालोगे? यही तो है, दो सेकंड में आंसर निकालने का तरीका क्या है कि टोटल में एक जोड़ो और घटा दो, टोटल में एक जोड़ो घटा दो, सेकंडों में आंसर आ जाएगा, सेकंडों में। भाई इधर से, इधर से 73 दिया है तो आप करोगे क्या? अभी तो बताया 73 में 1 प्लस करो और इस 37 को घटा दो। ये 1 प्लस क्यों कर रहे हैं जी? क्योंकि हमारे फॉर्मूले में था टोटल बराबर, चलो फॉर्मूले पर रख कर कराता हूं एक बार, अच्छे से समझ में आएगा। टोटल बराबर होता है बेटा लेफ्ट प्लस राइट माइनस का वन। हमको टोटल की वैल्यू दी गई है सेवेंटी थ्री, ध्यान से देखना, लेफ्ट साइड से दिया है थर्टी सेवन, राइट साइड से निकालना है माइनस वन, तो मैं माइनस वन को बराबर के इधर लेकर आऊंगा तो हो गया ना प्लस का वन, हो गया प्लस का वन बराबर थर्टी सेवन और प्लस के राइट साइड से निकालना था। अब थर्टी सेवन इधर लाओगे तो माइनस हो जाएगा, तिहत्तर और एक चौहत्तर, और चौहत्तर में से इस बेटा सैंतीस को घटा दोगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा राइट साइड से थर्टी सेवन। हुआ आसान, हुआ आसान बिल्कुल। थर्टी सिक्स दे रहे हो बताओ, अरे यार हद करते हो, थर्टी सिक्स कौन दे रहा है, ये कौन महान मूर्त है ऐसा? अभी भी समझ में नहीं आ रहा। दो क्वेश्चन आपको बता दिए फिर भी ऐसा कर रहे हो, फॉर्मूले में बिल्कुल रख के बता दिया, और एक सिंगल सिंपल सी टाइप बताइए, सिंपल सी के भैया टोटल में एक जोड़ दो, अरे टोटल में एक जोड़ो और घटा दो दी गई, दी गई पोजीशन को, तिहत्तर और एक चौहत्तर, चौहत्तर में से इस सैंतीस को घटाओगे, सैंतीस दूनी चौहत्तर होते हैं। सेकंडों में आंसर, दो सेकंड से ज्यादा लग रहे हो तो बताओ क्वेश्चन को सॉल्व करने में, दो सेकंड से ज्यादा अगर समय लग रहा हो तो बताओ। केवल करना क्या है, टोटल में एक प्लस करो घटा दो दी गई पोजीशन को। क्लियर है? क्लियर है सभी का? फटाफट से बताओ, फिर मैं आगे चलता हूं। अगर सबका यहां तक क्लियर है तो बताओ, फिर चलता हूं मैं आगे की तरफ, आगे की तरफ चलता हूं। थम्स अप करो जल्दी से, थम्स अप करो जल्दी से। चलो बहुत शानदार, लाइकों की संख्या आधे से भी कम है, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। चलो तो आपसे एक क्वेश्चन अब पूछ लिया जाए, एक क्वेश्चन पूछ लिया जाए। मैं एक क्वेश्चन लिख रहा हूं, देखना चाहूंगा कितने लोग इसका सही जवाब देते हैं। ऐसे आएगा क्वेश्चन, किसी पंक्ति में राम दोनों छोर से सत्ताईस, सत्ताईसवा, दोनों छोर से सत्ताईसवा है, तो कुल, कुल व्यक्ति कितने हैं? इन्हें रो राम जो है बेटा एक पंक्ति में बोथ एंड से, यानी कि दोनों छोर से, बोथ एंड से वो सत्ताईस नंबर की पोजीशन पर है बेटा। लेफ्ट साइड से भी सत्ताईस, राइट साइड से भी सत्ताईस, तो नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट्स या नंबर ऑफ टोटल पर्सन या नंबर ऑफ टोटल प्यूपिल, कुछ भी बोल सकता है एग्जामिनर। तो बताओ फटाफट से, देखो यहां फिर फिर कंफ्यूजन कर रहे हैं, किसी का बावन आ रहा है, किसी का तिरपन आ रहा है, फिर फिर बुद्धि खराब हो रही है आपकी।
पता नहीं क्या करते रहते हो, क्या करते रहते हो। बावन वाला कौन था भाई, दिखाना जरा इस महान मूर्त को। एक इक्यावन भी दे रहा है, एक इक्यावन भी दे रहा है, ये रहा नीचे। ये क्या नाम है इसका? नवनेश, नवनेश यादव। बेटा नवनेश यादव समझ में नहीं आया क्या? आप 51 आंसर दे रहे हो। ये बावन वाला कौन है? आर्मी लवर, आर्मी लवर भैया 52 दे रहे हैं। क्या करूं? अरे कोई व्यक्ति जो है, कोई व्यक्ति जो है वो दोनों साइड से बोल रहा है। बेटा दोनों साइड का अर्थ क्या होता है? बोथ एंड की बात कर रहा है, दोनों छोर से। ये राम इधर से भी सत्ताईसवां है और इधर साइड से भी सत्ताईसवां है, 27, दोनों साइड से सत्ताईसवां है। तो करना क्या था, करना क्या था? टोटल बराबर लिखाया तो था, लेफ्ट प्लस राइट माइनस का वन, लेफ्ट से सत्ताईस है, राइट से भी सत्ताईस है और माइनस का वन, सत्ताईस और सत्ताईस कितना होता है? चौवन, चौवन में से एक घटा दोगे तो तिरपन, फिफ्टी थ्री तो आएगा, फिफ्टी थ्री ही तो आएगा। आप कहाँ से निकाल कर ला रहे हो? और एक्स्ट्रा कोई फिफ्टी वन बता रहा है, कोई फिफ्टी टू बता रहा है, ज्यादा नहीं, बस ये दो तीन ही बंदे ऐसे थे जिन्होंने ऐसा बोला है, बाकी सबका ठीक है, एक तरफ से एकदम शानदार, सबकी समझ में आया होगा। चलो बढ़ते हैं आगे की टाइप पर। नेक्स्ट टाइप क्या होती है? नेक्स्ट टाइप होती है बेटा मैक्सिमम स्टूडेंट्स और मिनिमम स्टूडेंट्स। ध्यान से सुनना, मैक्सिमम और मिनिमम के लिए क्या कंडीशन होती है, मैक्सिमम और मिनिमम के लिए क्या कंडीशन होती है, उसके लिए मैं आपको एक चीज बता रहा हूं। पहले एक क्वेश्चन नोट करना सभी लोग, तभी ये चीज अच्छे से समझ में आएगी। <coughs> एक पंक्ति में, एक पंक्ति में राम बाएं से, यानी कि लेफ्ट से, राम बाएं से पच्चीस, पच्चीसवा है, ठीक है, ट्वेंटी फिफ्थ नंबर की पोजीशन पर है लेफ्ट साइड से राम, तथा, तथा मोहन, मोहन दाएं से, राइट साइड से, दाएं से चालीसवा है, चालीसवा, ठीक है, चालीसवा है। तो यहां से आगे पूछा जाएगा, यहां से आगे पूछा जाएगा क्या, दोनों क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, number of maximum students, number of minimum. अब मिनिमम कैसे निकलेंगे सर, मैक्सिमम कैसे निकलेंगे, ये क्या बात हुई? मैक्सिमम होता है अधिकतम और मिनिमम होता है न्यूनतम। तो उसने बोला कि एक पंक्ति में राम बाएं से पच्चीसवां है, लेफ्ट साइड से ट्वेंटी फिफ्थ नंबर की पोजीशन पर है और मोहन राइट साइड से फोर्टी नंबर की पोजीशन पर है। तो यहां बनता, बनती है पहली टाइप। तो अधिकतम छात्र, अधिकतम अधिकतम व्यक्ति या छात्र कुछ भी, अधिकतम व्यक्ति यानी कि maximum, maximum pupil, maximum person कितने होने वाले हैं, अधिकतम लोग कितने होने वाले हैं, वो आपको बताना होगा। वो आपको बताना होगा अधिकतम लोग कितने हैं, मैक्सिमम, मैक्सिमम प्यूपिल जो हैं वो, वो कितने होने वाले हैं मैक्सिमम। तो क्या आप बता पाओगे? बड़ा ही आसान है, बड़ा ही आसान कैसे है, देखो पंक्ति बना के सीख समझेंगे। उसने बोला राम बाएं से पच्चीसवां है, तो आप कहोगे राम इधर साइड से ट्वेंटी फिफ्थ नंबर की पोजीशन पर है राम। आप कहोगे अच्छा सॉरी बेटा अभी बीच वाले तो लिखे ही नहीं इनके, कैसे बता पाओगे? एक सेकंड रुको भाई, सॉरी, हाँ एक लाइन रह गई, उसको भी नोट करो अभी। तथा आपने तो आंसर भी निकाल दिया है, क्वेश्चन पूरा है नहीं फिर भी आंसर निकाल दिया। पंक्ति में राम बाएं से पच्चीसवां है, मोहन दाएं से चालीसवां है, तथा उनके बीच, उनके बीच पांच छात्र हैं, पांच छात्र हैं। तो अब बनेगा क्वेश्चन, तो अधिकतम, अधिकतम छात्र, अधिकतम छात्र बराबर कितने, है ना। दूसरा बनेगा न्यूनतम वाला, वो भी बताऊंगा। पहले मैक्सिमम पर आ जाओ, पहले मैक्सिमम पर आ जाओ। आपने तो क्वेश्चन का आंसर पहले ही निकाल दिया था, जबकि क्वेश्चन पूरा था ही नहीं है। हद करते हो यार, पहले ही आंसर निकाल दिया, गजब की बात है। ध्यान से सुनो, किसी पंक्ति की बात की गई है और राम के बारे में बोला गया है कि राम इधर साइड से है बेटा पच्चीसवें नंबर की पोजीशन पर, है ना, ट्वेंटी फाइव पर है राम, राम को यहां पर रखा। और फिर बोला गया है दूसरा व्यक्ति जो था वो इधर से था चालीस नंबर की पोजीशन पर, ये कौन था? मोहन, ये मोहन था। और बोला गया इनके बीच में पांच छात्र हैं, इनके बीच में कितने छात्र हैं बेटा? पांच छात्र हैं, तो पांच यहां बीच में लिख लेना, है ना, दोनों के बीच में। तो मैक्सिमम तो बहुत ही ज्यादा आसान होता है। मैक्सिमम के लिए क्या कंडीशन होती है, क्या फॉर्मूला होता है, वो यहां साइड में देखते हैं। अगर बात आती है बेटा मैक्सिमम की, मैक्सिमम कितने होने वाले हैं, तो मैक्सिमम के लिए फॉर्मूला होता है लेफ्ट प्लस राइट और प्लस के मिडिल वाले, बीच वाले, left plus right plus middle वाले, ये आपको बताना है, यानी कि बीच में जो बैठे हुए हैं। तो बड़ा ही आसान है भाई, यहां से यहां तक पच्चीस हो गए, यहां से यहां तक चालीस हो गए, बीच में पांच बैठे हुए हैं, तुरंत लगाओगे आंसर आ जाएगा, तुरंत लगाओगे आंसर आ जाएगा। लेफ्ट से पच्चीस थे, राइट साइड से बेटा चालीस थे, और बीच में कितने बैठे हुए हैं ये महाराज? बीच में बैठे हुए थे पांच, तो पच्चीस और चालीस पैंसठ, पैंसठ और पांच सत्तर। ये तो हो गया number of maximum students, number of maximum students, number of maximum student कक्षा में अधिकतम छात्रों की संख्या। लेकिन अब मिनिमम क्या होता है जी? मिनिमम कैसे निकालेंगे? मिनिमम कैसे हो सकते हैं? जब अधिकतम इतने हैं तो इतने ही तो होंगे क्लास में। बेटा एक कंडीशन होती है पोजीशन को पोजीशन को ओवरलैप करने वाली। ओवरलैप करने का अर्थ होता है कि राम और श्याम जो भी दिए गए हैं, राम और मोहन एक दूसरे को ओवरलैप करके बैठेंगे। ओवरलैप का अर्थ है एक दूसरे को क्रॉस करके बैठेंगे, एक दूसरे को क्रॉस करके बैठेंगे, तब आप निकाल पाओगे वहां पर क्या मिनिमम स्टूडेंट। मिनिमम, ये मैक्सिमम समझ में आया होगा, मैक्सिमम बहुत कम रेयर केस में पूछा जाता है, बिल्कुल कभी हो सकता है कि आपसे पूछा जाए, वरना मिनिमम वाला तो बेटा पूछा जाता है एग्जाम में, मिनिमम वाला तो पूछा जाता है। अब मिनिमम कैसे निकालेंगे? अब क्वेश्चन बनता है दूसरा वाला। अब क्वेश्चन क्या बनता है बेटा दूसरा वाला कि जी मिनिमम, मिनिमम को हम कैसे निकाल सकते हैं, मिनिमम को हम कैसे निकाल सकते हैं वो आपको बताना है। देखो जरा, मिनिमम न्यूनतम छात्रों की संख्या, न्यूनतम, न्यूनतम यानी कि कम से कम, न्यूनतम छात्र, कम से कम छात्रों की संख्या क्या हो सकती है, ऐसी क्या पॉसिबिलिटी है कि हम उनको कम से कम बना सकें। जी बिल्कुल, वो कंडीशन होती है बेटा ओवरलैप वाली। ओवरलैप वाली कंडीशन यानी कि ऐसे, यानी कि ये इधर से दिया गया था 25 नंबर की पोजीशन पर कौन था बेटा, ये ये राम था, और जो दूसरा बंदा है वो इस प्रकार से बैठा हुआ है, इस प्रकार से, ये ये चालीसवा था, ये कौन था, ये मोहन था, मोहन। ओवरलैप करने का अर्थ होता है एक दूसरे को ऐसे क्रॉस करके बैठ जाते हैं, एक दूसरे को इस प्रकार से क्रॉस करके बैठते हैं, है ना, इस प्रकार से ये क्रॉस करके बैठते हैं। तो देखो जरा फटाफट से, ये हो गया आपका राम और ये हो गया आपका मोहन। ओवरलैप करके बैठते हैं, ओवरलैप क्रॉस करके एक दूसरे को। बीच में तो अभी भी पांच ही बैठे हैं, उनमें कोई बदलाव नहीं है, उनमें कोई बदलाव नहीं है, बीच में अभी भी पांच ही बैठे हैं। तो इसके लिए क्या क्या फॉर्मूला यूज होता है उसको भी याद कर लेना एक बार सभी लोग। मैं बाकी कॉन्सेप्ट से भी बताऊंगा कि इसको कैसे सॉल्व करते हैं, कॉन्सेप्ट से भी बताऊंगा, फॉर्मूले से करोगे तब भी आसान आसान तरीके से सॉल्व होगा, और विदाउट फॉर्मूले के करोगे तब भी क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। मिनिमम क्या होता है? मिनिमम के लिए होता है लेफ्ट प्लस का राइट और minus, minus middle, middle plus के टू, मिडिल, मिडिल प्लस के टू, ये होता है बेटा मिनिमम के लिए फॉर्मूला। न्यूनतम के लिए जो फॉर्मूला होता है, आप तुरंत इसका आंसर अब निकाल सकते हो। कैसे? लेफ्ट साइड से बेटा 25 दिया था, राइट साइड से ये बंदा 40 दिया था, दोनों के बीच में कितने बैठे हैं? पांच बैठे हैं, और प्लस का दो सात, चालीस और पच्चीस हो गया पैंसठ, और पैंसठ में से पांच और दो सात घटा दोगे, पंद्रह में से सात गया अट्ठावन। तो मैं कहूंगा यहां जो नंबर ऑफ मिनिमम स्टूडेंट हो सकते हैं वो अट्ठावन हो सकते हैं। कितने हो सकते हैं बेटा? अट्ठावन हो सकते हैं number of minimum students. Left plus right minus middle plus के टू, मिडिल प्लस के टू। बीच में कितने बैठे थे? बीच में बैठे हुए थे पांच छात्र, पांच छात्र बीच में बैठे हुए हैं और लेफ्ट प्लस राइट बीच में पांच छात्र, पांच छात्र दिए थे प्लस के दो। अब ये प्लस के दो क्यों कर रहे हो जी? क्योंकि इन दोनों की पोजीशन जो है एक दूसरे को क्रॉस कर गई। इस वाले बंदे को इधर से काउंट कर लिया और इस वाले को इधर से, दोनों एक दूसरे को क्रॉस करके गए हैं। तो हमेशा हमेशा दो ऐड करके घटाना होता है हमेशा। अब इसका कॉन्सेप्ट क्या है, इसका कॉन्सेप्ट क्या है, इसको कॉन्सेप्ट के जरिए कैसे सॉल्व कर पाएंगे? देखो वो भी आसान चीज है। ये बंदा इधर साइड से पच्चीस दिया था, बड़ी आसानी से कर पाएंगे। देखो दूसरा बंदा इधर साइड से बेटा चालीस दिया था, यही तो थी बात। बीच में कितने बैठे थे? पचास बैठे हुए, सॉरी पांच, पचास नहीं पांच थे केवल। बीच में बैठे हुए थे पांच स्टूडेंट। तो अब इसको सॉल्व कैसे किया जाएगा? देखो सॉल्व कैसे किया जाएगा। अगर मैं कहूं बीच में पांच छात्र बैठे हैं, पांच छात्र बैठे हैं, तो आप उसको सॉल्व कैसे करोगे? तो मैं पांच डंडे बना लेता हूं इसके लिए, तब ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। पहले कॉन्सेप्ट को देखो, एक दो तीन चार और बेटा पांच, ऐसी तो बैठे हैं पांच स्टूडेंट। उसने बोला था कि बीच में पांच स्टूडेंट बैठे हैं, तो नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट बताओ। सोचो अगर मैं कहूं ये वाली सीट पच्चीस नंबर पर है, बीच में पांच बैठे हैं, तो आप क्या करोगे? ये चौबीस हो जाएगी बेटा, एक पीछे को हटूंगा, ये तेईस हो जाएगी, ये बाईस हो जाएगी, ये इक्कीस हो जाएगी, ये बीस हो जाएगी और ये उन्नीस हो जाएगी। तो अगर मैं इस इन पांच से पीछे वाली पोजीशन पर आऊंगा तो पांच तो बीच में थे, पांच तो आप घटाओगे ही घटाओगे, और साथ में एक ये पोजीशन निकालनी है तो एक ये भी माइनस करना पड़ेगा। ये वाली सीट कितने नंबर की होगी, ध्यान से देखो, ये वाली सीट होगी बेटा चौबीस नंबर की, ये वाली सीट कितने नंबर की होगी, तेईस नंबर की, ये वाली सीट कितने नंबर की होगी, बाईस नंबर की, ये वाली होगी इक्कीस नंबर की, ये वाली होगी आपके बीस नंबर की, और ये वाली कितनी होगी, ये होगी आपकी उन्नीस नंबर की पोजीशन। ये होगी आपकी बेटा उन्नीस नंबर की पोजीशन। क्लियर हुआ? तो करना क्या होता है, जितने भी छात्र बीच में बैठे हैं पच्चीस माइनस के पांच और एक माइनस और करना पड़ेगा, तो ये बचेंगे पच्चीस में से पांच गया बीस, बीस में से एक गया उन्नीस, यानी कि ये वाली सीट उन्नीस है, उन्नीस। अब अब आपकी टाइप बन गई सबसे पहली वाली। सबसे पहली वाली टाइप क्या बनी कि इधर उन्नीस है, इधर चालीस है। ये वाली सीट जो थी, ये सिंगल सीट जो थी, ये सिंगल सीट इधर से तो 19 हो गई लेफ्ट साइड से, है ना, और राइट साइड से ये 40 है। तो नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट सबसे पहली वाली टाइप बन गई। लेफ्ट से कोई 19 पर है, राइट से कोई 40 पर है। आप करते हो लेफ्ट प्लस राइट माइनस का 1, तो 19 और 40 कितना हो गया बेटा, उनसठ। उनसठ में से एक घटाओगे तो कितना हो जाएगा, अट्ठावन हो जाएगा, अट्ठावन। तो या तो फॉर्मूले से करो, चाहे ऐसे कॉन्सेप्ट के कर लो, क्योंकि बीच में पांच बैठे हैं तो 25 में से छह घटा दूंगा सीधा, क्योंकि बीच में पांच बैठे हैं, मुझे तो इस वाली सीट पर जाना था, तो छह घटाऊंगा एक एक्स्ट्रा करके, क्योंकि सीट का नंबर इसका निकालना था। 25 में से 6 गए 19, एक साइड से 19 है, एक साइड से 40 है, दोनों को जोड़कर एक घटा दो, क्योंकि फॉर्मूला तभी वहीं से बनकर आता है। वो जो आपका मिनिमम फॉर्मूला है मिनिमम के लिए, वो होता है लेफ्ट प्लस राइट माइनस के मिडिल, मिडिल और प्लस के टू, बीच में दो। क्यों? क्योंकि एक बार तो आपने यहां घटा लिया और एक बार यहां घटाना पड़ रहा है, तो फिर भी हो गया ना दो बार का ही, दो बार का ही हो गया ये। तो left plus right, left plus right minus, minus क्या करोगे, बीच में जितने बैठे हैं उसमें दो जोड़कर, उसमें दो जोड़कर आप घटा दोगे। फॉर्मूला सही है, फॉर्मूले से कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेफ्ट से 25 दिया था, राइट से 40 दिया था, बीच में पांच छात्र बैठे थे और यहां दो, दो क्यों करना है, वो हमेशा ही दो करना है कि इसकी पोजीशन तो इधर से इधर चली गई और इस वाले की इधर से इधर आ गई। जब ओवरलैप की कंडीशन हो तो हमेशा मिडिल वाले में दो ऐड करना पड़ेगा। सर पता कैसे चलेगा क्वेश्चन में ओवरलैप है? बेटा वो क्वेश्चन में बोलेगा क्लास में कम से कम छात्रों की संख्या, कक्षा में न्यूनतम छात्रों की संख्या कितनी है, क्वेश्चन में बोलेगा वो, क्वेश्चन में बोलेगा, लैंग्वेज से ही पता चलेगा क्वेश्चन की, वो लिख कर देगा यहाँ न्यूनतम छात्र कितने हैं। तो जब न्यूनतम की बात आती है तो हमेशा ओवरलैप की कंडीशन बनती है, हमेशा, ठीक है। चलो जी बढ़ते हैं बेटा आगे की टाइप क्या कहती है, फटाफट से देखते हैं। इंटरचेंज्ड पोजीशन, ये है अगली टाइप। इंटरचेंज पोजीशन का अर्थ होता है दो व्यक्ति बैठे हुए हैं सीटों पर और उनमें बोला जाएगा कि ये उठकर तो इधर आ जाए और इधर वाला उठकर इधर चला जाए, यानी कि दोनों आपस में अपनी पोजीशन को इंटरचेंज कर लें। इंटरचेंज पोजीशन यानी कि दो बंदे दो बंदे अपनी सीट को आपस में बदल लें, ये वाली कंडीशन। इसका दो सेकंड का तरीका बताऊंगा, दो सेकंड से ज्यादा अगर लग जाए तो बता देना। ये दो बंदे हैं, एक राम है बेटा और एक मोहन है, श्याम है, कुछ भी लिख सकते हो। ये लेफ्ट साइड से बेटा पच्चीसवा है, ये ये राइट साइड से बेटा चालीसवा है।
ठीक है, ध्यान से देखना जरा। जब वे दोनों अपनी पोजीशन को बदल लेते हैं, राम उठकर चला जाएगा मोहन की सीट पर और मोहन उठकर आ जाएगा राम की सीट पर। कहने का अर्थ क्या हुआ? दूसरी शर्त पर, दूसरी शर्त पर क्या कहना चाह रहा है कि राम को यहां से उठाकर तो यहां पहुंचा दूं और मोहन को यहां से उठाकर यहां पहुंचा दूं। केवल केवल ये दो बंदे अपनी सीट को बदल रहे हैं, ये दो बंदे अपनी सीट को बदल रहे हैं। फिर बोला जाएगा कि राम इधर से, राम इधर से पैंतीसवां हो जाता है, पैंतीसवां, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव हो जाता है। तो नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट कितने हैं, नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट कितने हैं बताओ जरा। ओवरलैप के लिए शॉर्ट ट्रिक यही है बेटा कि फॉर्मूला लगा दो, सबसे बेस्ट है, सबसे बेस्ट है फॉर्मूला याद रख लेना। ओवरलैप वाली कंडीशन क्या होती है, जब एक दूसरे को क्रॉस करके बैठते हैं तो टोटल बर, सॉरी मिनिमम बराबर होता है लेफ्ट प्लस राइट और माइनस मिडिल प्लस के टू, काम खत्म। इतना सा काम करना होता है, और उससे छोटा और क्या होगा बताओ जरा। अब क्वेश्चन समझ में आया, जब दोनों अपनी स्थिति बदल लेते हैं तो राम बाएं से, राम बाएं से पैंतीसवां हो जाता है नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट। तो बेटा ध्यान से सुनना, अगर जल्दी करना है, जल्दी करना है तो राम की पोजीशन एक तो आपको 25 दी गई थी, ध्यान से देखना 25। दूसरा मोहन था, मोहन की सीट तुमको 40 दी गई थी। जब दोनों अपनी सीट बदल लेते हैं, अपनी सीट बदल लेते हैं तो राम कितना हो जाता है, पैंतीसवां हो जाता है। राम कितना हो जाता है बेटा, पैंतीसवां हो जाता है, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव हो जाता है राम। तो बेटा राम की तो दो पोजीशन दी हैं, मोहन की केवल एक ही पोजीशन है। तो राम की दो पोजीशन है तो नई वाली पोजीशन ये ले लो और पुरानी वाली पोजीशन ये ले लो, बस इनका काम करना है। इनका काम क्या करना है, टोटल बराबर लेफ्ट, लेफ्ट प्लस का राइट और माइनस का वन, माइनस का वन, पैंतीस और चालीस पिछहत्तर, पिछहत्तर में से एक घटा दोगे तुरंत आंसर आएगा चौहत्तर, seventy four, seventy four, seventy four answer आने वाला है। अब मैं बात करूं कॉन्सेप्ट के माध्यम से क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जा सकता है। कॉन्सेप्ट भी बड़ा आसान है बेटा, कॉन्सेप्ट भी बड़ा आसान है। देखो जरा फॉर्मूले के माध्यम से तो आप ऐसा कर लोगे। ये ये इधर से सीट 25 नंबर की थी, ये इधर से 40 नंबर की सीट थी, 40 की। तो बेटा 40 से पहले कितने बच्चे बैठे होंगे, उनतालीस बैठे होंगे। 40 से पहले जब कोई व्यक्ति 40 नंबर की पोजीशन पर है तो उससे पहले कितने बैठे होंगे, उससे पहले तो उनतालीस बैठे होंगे। तो वो उनतालीस तो बेटा अभी भी बैठे हुए हैं। अगर कोई बंदा इधर से 35 है, आगे उनतालीस और बैठे हैं, तो काम खत्म, 35 प्लस का उनतालीस सेवेंटी फोर। ये हो गया कॉन्सेप्ट के माध्यम से। लो हो गया ना। इधर से 40 नंबर की सीट थी तो उनतालीस बच्चे बैठे होंगे, उनतालीस, तो वो उनतालीस तो यहां भी हैं, वो उनतालीस तो यहां पर भी है, क्योंकि सीट तो राम और मोहन ने चेंज की थी बस, तो ये उनतालीस तो अभी भी फिक्स बैठे हुए हैं। और राम हो गया इधर से पैंतीस, पैंतीस के बाद उनतालीस और बैठे हैं, तो पैंतीस प्लस उनतालीस चौहत्तर। ऑप्शन ऑप्शन जो भी आपको दिखाया जाएगा वो आपका बिल्कुल सही होने वाला है। क्लियर है? सर पीडीएफ का प्रिंट क्यों नहीं निकलता? बेटा पीडीएफ का प्रिंट निकलता है, आप उसको डाउनलोड करो, डाउनलोड करने के बाद वो आपकी सेव हो जाती है बेटा फाइल मैनेजर में, जो आपकी फ़ोन की गैलरी होती है, है ना, उसमें जाके वो सेव हो जाती है और वहाँ से आप उसको प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। ठीक है, दो ऑप्शन आते हैं, एक तो आप उसको एप्लीकेशन में डाउनलोड करते हो और एक आता है आप उसको, देखो जब भी पीडीएफ आप ओपन करते हो लास्ट में दो ऑप्शंस आते हैं कुछ इस तरीके से, एक तो इधर कुछ ऐसे बने ऐसा बना आता है कुछ, और दूसरी साइड में आता है बेटा कुछ इस तरीके का बना हुआ। तो ये तो है आपका एप्लीकेशन में डाउनलोड करने वाला, एप्लीकेशन में डाउनलोड, और इधर वाले पर क्लिक करोगे लेफ्ट वाले पर तो ये आपकी गैलरी में यानी कि फाइल मैनेजर में सेव होती है, आपके फोन मेमोरी में, फोन मेमोरी में सेव हो जाएगी, वहां से आप उसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। ठीक है सर, ये 35 कहां से आया बेटा? 35 तो क्वेश्चन में दिया जाएगा, 35 बोलेगा वो क्वेश्चन में कि राम बाएं से 25वां है, मोहन दाएं से 40वां है, जब दोनों अपनी सीट बदल लेते हैं तो राम राम बाएं से 35वां हो जाता है। तो कक्षा में कुल छात्रों की संख्या क्या है? कक्षा में कुल छात्रों की संख्या, इस पर दूसरी कंडीशन कैसी बनती है मेरे भाई? दूसरी कंडीशन बनती है इस पर, सेम क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है, ध्यान से देखना। ये 25वां है राम, ये 40वां है श्याम, श्याम मोहन कुछ भी लिखो। जब दोनों अपनी स्थिति बदल लेते हैं, मोहन उठकर इधर आ गया, राम उठकर इधर चला गया, और राम हो गया इधर से 35वां। ये तो क्वेश्चन में दिया जाएगा, इतना तो इतना तो क्वेश्चन में दिया जाता है बेटा, क्वेश्चन दिखाऊंगा ना तब सब कुछ क्लियर हो जाएगा। राम बाएं से 25वां और श्याम दाएं से 40वां, जब दोनों अपनी सीट बदल लेते हैं, राम और मोहन आपस में सीट बदल लेते हैं, तो मोहन उठकर इधर आया, यहां से यहां, राम उठकर यहां से यहां चला गया। अब क्या बोलता है, अब क्वेश्चन में क्वेश्चन में बोला जाता है कि यहां से राम 35वां हो जाता है तो तो मोहन दाएं से कितना होगा बेटा? आपसे पूछा जाएगा मोहन मोहन दाएं से कितना होगा। देखो ये ये दो सेकंड वाला है, कितना कितना होगा बताओ, अगर आपकी समझ में आ रहा हो तो आप बता दो फटाफट से।
मोहन, मोहन राइट से कितना होगा नई पोजीशन में, नई स्थिति में, क्योंकि नई स्थिति तो ये है आपके सामने। अगर ये पैंतीसवां हो गया, ये राम अगर पैंतीसवां हो गया तो मोहन जो है वो राइट से, राइट से कितना हो जाएगा, क्या आप बता पाओगे? क्या आप बता पाओगे? फटाफट से देखो जरा। अगर मैं कहूं राम इधर से पैंतीसवां, तो बेटा राम कितने पर था, ध्यान से देखो जरा, राम 25 पर था। राम को आप देख पा रहे हो, राम 25 से, 25 से कितना हो गया बेटा, 35 हो गया। और मोहन कितना था शुरुआत में, 40 था। मोहन कितना था, 40। देखो टुच्चा सा क्वेश्चन है, एक सेकंड में आंसर आएगा। ये 25 से 35 हो गया, कितने प्लस हो गए, 10। तो बेटा इसको भी 10 ही प्लस कर दो, 2 सेकंड में आंसर आ रहा है, बस 2 सेकंड में, 2 सेकंड में आंसर आएगा, 2 सेकंड में। अगर वो 25 से 35 हो गया, कितने बढ़े, 10 बढ़े, तो इसको भी 10 बढ़ा दो, 40 से 10 बढ़ाऊंगा तो 40, 40 प्लस का 10 बेटा कितना हो जाएगा, 50 हो जाएगा, 50 हो जाएगा, 50 सेकंड में आंसर आएगा, 2 सेकंड के अंदर अंदर, 2 सेकंड के अंदर अंदर आंसर आएगा। क्लियर हुआ? फटाफट से बताओ। राम 25 से 35 हो गया तो मोहन 40 से कितना होगा, यही तो पूछना चाह रहा है। वो 25 से 10 बढ़ गया तो इसको भी 10 ही बढ़ा दो, इसको भी 10 बढ़ा दो। पूछ लिया जाए कि आपसे कि इनके बीच में कितने स्टूडेंट बैठे हैं, बीच में कितने स्टूडेंट बैठे हैं। भाई ये 25 से 35 हो रहा है, जब 25 से 35 हो रहा है तो प्लस के 10 हो रहे हैं, तो बीच में तो 9 बैठे होंगे, बीच में 9 बैठे होंगे, बीच में कितने बैठे होंगे, 9, 10 नहीं। मुझे पता था तुम 10 ही बताओगे, मुझे पता था तुम 10 ही बताओगे। अरे 25 से 35 हुआ है, बीच में कितने बैठे होंगे, बीच वाले निकालो। कोई बंदा 25 पर है, यहां 25 पर है, 25 पर, और फिर ये हो गया कितना, 40 हो गया, तो 40 हो गया बीच, 40 नहीं सॉरी 35 दिया था ना, 35 हो गया, 35, तो बीच में कितने बैठे होंगे, एक तो 26 नंबर की सीट, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 और 34, बस यही तो बैठे हैं। तो 1 2 3 4 5 6 7 8 और 9, बेटा बीच में तो 9 बैठे हैं, बीच में कितने बैठे हैं, 9 बैठे हैं। आपने आंसर दिया कि 25 से 35 हो रहा तो बीच में 10 बैठे होंगे, नहीं, वो सीट उसकी 35वीं हो गई, वो एक नंबर आगे है तो बीच में तो एक कम बैठा होगा ना, तो बीच में बैठे होंगे बेटा 9, 9 स्टूडेंट बैठे होंगे। ये टाइप पूछी जाती है मैक्सिमम एग्जाम में, इतनी टाइप्स आपसे पूछी जाती हैं एग्जाम में। चलो मैं आपको 2-3 क्वेश्चन आपको करके आ, दिखा रहा हूं आपको कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप फटाफट से इनके आंसर निकालोगे स्पीड में, स्पीड में आंसर निकालोगे बेटा, स्पीड में। 4 मिनट हैं तो 4 मिनट में आपके 5 क्वेश्चन हो जाने चाहिए।
पांच क्वेश्चन का आंसर आपसे निकल जाना चाहिए। एक पंक्ति में संतोष प्रारंभ से सोलवा है और अंत से दसवां है, तो पंक्ति में कितने लोग बैठे हैं? दो सेकंड में आंसर आना चाहिए, दो सेकंड में। कॉन्सेप्ट अगर आपने सीख लिया तो दो सेकंड में आंसर भी आएगा। टोटल बराबर left plus right minus one, काम खत्म, काम खत्म। प्रारंभ मैंने बोला था ना, ये सारे शब्द आपको लिखे मिलेंगे, प्रारंभ से और अंत से। अंत से मैंने बताया था ना, प्रारंभ के साथ में क्या मिलेगा, अंत लिखा मिलेगा। लेफ्ट बाएं के साथ में आपको राइट यानी कि दायां लिखा मिलेगा। टॉप के साथ में आपको बॉटम लिखा मिलेगा। बेटा फटाफट से आंसर निकालो। एक साइड से सोलवा है, दूसरी साइड से दसवां है, तो भैया कितने होने वाले हैं, कितने होने वाले हैं? किसी का भी गलत तो नहीं है? ओ भाई अभिषेक टाइपिंग मिस्टेक कर रहे हो, पंद्रह लिख रहे हो, हैं? सोलह प्लस का दस छब्बीस, और छब्बीस में से एक घटाओगे तो बेटा पच्चीस। धमाकेदार आंसर आना चाहिए, धमाकेदार। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बता दो स्पीड में, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बता दो। एक साइड से ऊपर से दिया है, आपकी बार देखो टॉप बॉटम लिखा मिलेगा, टॉप और बॉटम लिखा मिलेगा। फटाफट से बताओ, चेक करो फटाफट से, चेक करो फटाफट से बेटा। टॉप से वो, टॉप से वो सोलह नंबर की पोजीशन पर है और बॉटम से कितने नंबर की पोजीशन पर है? टॉप से सोलह नंबर की पोजीशन और बॉटम से उनचास नंबर की पोजीशन। क्या बताया? Top plus bottom minus one. तुरंत ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस हैं। उनचास प्लस का सोलह माइनस वन। धीरे धीरे टाइप बढ़ाता चला जाऊंगा, लेवल भी बढ़ाता चला जाऊंगा। अभी बेसिक चल रहा है तो बेसिक को सीखने का प्रयास करो, और साथ ही साथ एग्जाम्पल जितने ज्यादा आप करते हो ना क्वेश्चन को सीखने के बाद, उतने ही आपकी टाइप जो है बहुत अच्छे तरीके से समझ में आती है। तो उनचास और सोलह माइनस वन, नौ छह पंद्रह और चार और दो छह, पैंसठ में से एक घटाओगे बेटा कितना आने वाला है? चौसठ आने वाला है। किसी को कोई दिक्कत परेशानी? किसी को मुझे ये कौन है रोकना भाई, ऊपर दिखाओ थोड़ा सा, तिरसठ कौन दे रहा है ये? पंकज महतो। बेटा आपकी समझ में नहीं आया क्या, मुझे बताओ। मैंने दो एग्जाम्पल आपको ऊपर करा के बताए हैं, दूसरा क्वेश्चन ये आपके सामने है, फिर भी आप इसका आंसर तिरसठ दे रहे हो, तिरसठ दे रहे हो। एक बावन दे रहा है, एक चौवन दे रहा है। मजाक चल रहा है क्या बताओ, मजाक चल रहा है क्या है? ऊपर दिखाना भाई ये कौन था, बस।
सर बाएं दाएं का लफड़ा खत्म करो, कौन सा लेफ्ट है कौन सा राइट। अरे बेटा क्वेश्चन में लिखा मिलेगा, देख ले सब कुछ लिखा मिलेगा यार, तुमको ये नहीं पता बायां और दायां होता क्या है, बायां दायां नहीं पता। अच्छा लो बाएं दाएं का झगड़ा ही खत्म करता हूं। ये मेरा हाथ है, है ना, आप भी तो ऐसे ही हो, आप ऐसे हो, ऐसे खड़े हो अपनी कॉपी पर, तो ये हाथ से आपका बन रहा है बेटा बी, ध्यान से देखो, बना कर देखो। और इस वाले हैंड से आपका बनेगा बेटा डी, इस वाले हैंड से क्या बनेगा, डी बनेगा। इस वाले से बी बना तो बी फोर होता है बायां, बी फोर क्या होता है, बायां, बायां। ये लेफ्ट हैंड हो गया, लेफ्ट, ये लेफ्ट हो गया। और इस राइट हैंड से आपका डी बन रहा है, डी, इस तरीके से, तो ये हो गया डी फोर दायां, डी फोर हो गया क्या, दायां, ये दायां हो गया राइट साइड। अरे इतनी छोटी सी बात, इतनी छोटी सी बात के लिए बोल रहे हो, अजी बाएं और दाएं का झगड़ा खत्म करो। अरे तुम्हें अपने हाथ की नहीं पता कि लेफ्ट कौन सा है राइट कौन सा है, तो फिर क्या करोगे बताओ, क्या करोगे फिर? अपने हाथ के बारे में नहीं पता, ओ भाई गजब। अरे सीधा हाथ और उल्टा हाथ कौन सा होता है तुमको मालूम नहीं है क्या? चलो ठीक है, बहुत शानदार। इसका आंसर और बताओ फटाफट से, इसका आंसर और बताओ। कारों की एक पंक्ति में लाल कार बाएं से चौदह नंबर की पोजीशन पर है और दाएं से तेईस नंबर की पोजीशन पर है। टोटल कार बता दो, टोटल कितनी है, left plus right minus one. काम खत्म करो, काम खत्म करो और भैया क्लास भी खत्म करो। फिर क्वेश्चन का आंसर बता दो, क्वेश्चन का आंसर बता दो। मैथ की क्लास का समय हो चुका है तो जल्दी से पहुंच जाओ फटाफट से, और लाइकों की संख्या को बढ़ा दो इसको, है ये जरूरी है। लाल कार बाएं से चौदह नंबर की पोजीशन पर है, दाएं से वो तेईस नंबर की पोजीशन पर है। टोटल कितनी कार होने वाली है? कर दो काम खत्म, मुझे बताने की जरूरत ही नहीं है। तेईस और चौदह भैया कितना हो गया फटाफट से बता दो। सैंतीस में से आप क्या करोगे, एक घटा दोगे। चलो जी ठीक है, वेस्ट बंगाल आ जाओ सर। आ रहा हूं बेटा अभी जहाज में बैठ के, हवाई जहाज में बैठ के आ रहा हूँ, सीधा टिकट बुक कर लिया है, सीधा आपके पास ही पहुंच रहा हूँ। चलो तो ठीक है दोस्तों, क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं। जो बेसिक कॉन्सेप्ट आज को आज आपको सिखाया गया है उसको अच्छे से एक बार रिवाइज करना और सारी चीजों पर गहन अध्ययन करने के बाद क्वेश्चन करोगे तो हर एक सिंगल क्वेश्चन का आंसर निकलता आ जाएगा। ठीक है, तो मिलते हैं कल आपसे अपने वाले समय पर। तब तक के लिए दोस्तों सभी को नमस्कार है, धन्यवाद, टाटा, बाय बाय।